आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे एक सुपारी आपकी से सम्रंदित समस्याओं को खत्म कर सकती है इसलिए इस वीडियो को एंड तक पूरा देखने की कोशिश करें और इंड में इस वीडियो को लायक जरूर करें और इसी प्रकार की और वीडियो उसको प का जानेंगे डोस्तों अगर बच्पन में की गई गलर्तियों की वजह से आपका लिंग टेशा हो गया है और वह ज्यादा देर तक खड़ा नहीं रह पाता और मात्रे कुछ सेकंड में धीला हो जाता है तो यह एक सुपारी आपको इस समस्या से निजात दिलाएगी क्यूंकि इसके प्रयोग से शरीर में बलट का सेकुलेशन सुधरता है जिससे बलट सही मात्रा में लिंग तक पहुँच पाता है और इस से लिंग फोल टायट हो जाता है अगर आप ज्यादा देर तक बिस पर पर नहीं टिक पाते हैं और कुछ ही सेकंड में छह जाते हैं तो यह एक सुपारी खाने से आप अपनी साथी को फू मज़ा दे सकते हैं और 20 मिनिट से भी ज्यादा देर तक आप लगातार सेक्स कर सकते हैं अगर आपके वीरे में शुक्राणूगों की संख्या कम हो गई है और इस वजह से आप पिता भी नहीं बन पा रहे हैं तो इस नुस्खे के सेवन से आप अपने वीरे में शुक्राणूगों की संख्या को बढ़ा सकते हैं और 40 दिन तक अगर आप संभोग न करें और इस नुस्खे का सेवन करें तो 40 दिन बाद आप बच्चा पैदा करने के काबिल बन पाएंगे तो दोस्तों आईए अब जानते हैं कि कैसे हमें इस सुपारी का सेवन करना है सबसे पहले एक सुपारी लें सुपारी उसे बोलते हैं जो पान में डाल कर खाई जाती है अब इस सुपारी को पीस कर इसका पाउडर बना लें और इस पाउडर को चार पाउट में डिवाइट कर लें, अब इसमें से एक पाउट लेकर, रात में सोने से पहले दूद के साथ सेवन करें, रोजाना आप इतनी ही मात्रा में सुपारी का सेवन करें, और 40 दिनों के बाद, आप खुद ही इसका रुजल्ट देखेंगे, लेक